Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए एक नई अपडेट को लेके। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, जो आपका JOIT 817 556 का जो केस है सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा है, जिसकी जो हियरिंग है वो लगातार एक्सटेंड हो रही है। कंप्यूटर जनरेटेड जो डेट थी वो बिना किसी हियरिंग के ही आपके एक्सटेंड हो रही है। तो अभी तक जो उसमें एक पहले तो उन्नीस चार आ रहा था, उसके बाद इसको एक्सटेंड करके छब्बीस चार किया गया था। अब इसमें फिर से आज चेंजेस नज़र आ रहे हैं और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे अब जो चेंज है इसमें नेक्स्ट डेट की वो आपकी दस पाँच दो हज़ार बाईस की आ रही है, दस मई। तो आप देख सकते हैं ये अभी भी कंप्यूटर जनरेटेड है, टेंटेटिव टेंटेटिव है, मतलब इस पर चेंज फिर से भी हो सकता है। अगर सरकार के द्वारा कोई इस पर रिस्पांस नहीं जाता है तो ये फिर से आगे एक्सटेंड हो सकती है। तो इसमें लगातार ये जो डेट एक्सटेंड हो रही है ये अच्छा संकेत नहीं है सभी एस्पिरेंट्स के लिए। तो जब तक ये सॉल्व नहीं हो जाता है तब तक मुझे नहीं लगता है कि कुछ होगा इसमें प्रोसेस आगे। तो लेकिन जहां खबरों की बात है तो खबर यहां तक आ रही है कि दो हफ्तों में जो आठ सौ सत्रह का केस है उसे सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। तो अगर वो दो हफ्तों के बीच अंदर अगर ये सॉल्व हो जाता है, अगर ये दस तारीख को भी इसकी फाइनल ये हियरिंग हो जाती है तब भी अच्छी बात है। लेकिन अगर ये फिर से एक्सटेंड होता है तो ये कहीं ना कहीं बहुत बुरी बात हो सकती है, क्योंकि इतने बेरोज़गारी में एक्सटेंड डेट का होना, अब एक जितने भी आठ सौ सत्रह के एस्पिरेंट्स हैं सभी आस लगाए बैठे हैं कि आपका जो इसकी हियरिंग है हो जाए और केस सॉल्व हो जाए तो ताकि प्रोसेस आगे चले। लेकिन ऐसा हो कुछ भी नहीं रहा है। अब देखते हैं कोई अगली अपडेट आती है तो वो भी हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो ये थी आज की अपडेट। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।